Hello students, UG learning class में आपका स्वागत है। आज हम Physics में रिफ्लेक्शन और Refraction के बारे में पढ़ेंगे, परावर्तन एवं अपवर्तन। पहले हम रिफ्लेक्शन के बारे में पढ़ेंगे कि परावर्तन क्या होता है, प्रकाश का परावर्तन। प्रकाश के परावर्तन के लिए हम देखते हैं ये एक ऑप्टिकल फिनोमिना है, जिसमें हम देखेंगे कि हम किसी भी लाइट रे को हम किसी ट्रांसपेरेंट मीडियम में यदि हम इंसिडेंट कराते हैं तो हमें रिफ्लेक्शन में क्या मिलता है, है ना। तो रिफ्लेक्शन क्या होता है, ये जिस भी हम तो मैं सबसे पहले इसकी डेफिनेशन बता देती हूँ। परावर्तन की डेफिनेशन क्या होती है। परावर्तन की डेफिनेशन यह होती है कि जब कोई प्रकाश किरण किसी पारदर्शक माध्यम से टकराती है तो उसी माध्यम में क्या हो जाती है, वापस लौट जाती है। इस घटना को हम क्या बोलते हैं, परावर्तन बोलते हैं। अब यहाँ पे हम देख रहे हैं, जैसे हमने क्या लिया है, पारदर्शक माध्यम में हमने ये मीडियम क्या लिया है, एक मिरर लिया है। मिरर लिया है जिसमें से ये लाइट इंसिडेंट हो रही है और जैसे ही ये कांच से टकराई, मिरर से टकराने के बाद ये क्या हो रहा है, ये उसी माध्यम में क्या हो रही है, वापस लौट जा रही है। तो इस घटना को ही हम क्या बोलते हैं, परावर्तन बोलते हैं। अब देखिए, ये जिस सतह पे रिफ्लेक्ट हो रही है, जहाँ से ये इधर से, तो ये देखिए इन दोनों के बीच ये कोण बन रहा है और ये क्या खींचा है, ये अभिलंब खींचा है। इसको हम क्या बोलते हैं, नॉर्मल को अभिलंब बोलते हैं हिंदी में। हिंदी में ये अभिलंब है, ये आपतित किरण है, आपतित किरण है, ये अब ये क्या है, परावर्तित किरण है, और ये क्या है, हमारा पारदर्शक माध्यम है। ये पारदर्शक माध्यम के लिए हम सबसे अच्छा सतह क्या ले सकते हैं, इसके लिए हम चांदी का, चांदी की जो सरफेस रहती है वो सबसे अच्छा पारदर्शक माध्यम मानी जाती है परावर्तन की घटना के लिए। अब हम लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन देख लेते हैं। परावर्तन के दो नियम होते हैं, तो दो नियम, फर्स्ट नियम क्या बोलता है, the angle of incidence equal to angle of reflection. तो ये जो हमारा एंगल बन रहा है ये नॉर्मल से ये इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच में, तो ये होता है angle I, angle of incidence, और ये जो रिफ्लेक्टेड रे और इंसिडेंट के नॉर्मल के बीच एंगल बन रहा है, ये होता है एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। तो फर्स्ट जो लॉ है वो क्या बोलते हैं, angle I equals to angle R. तो ये हमारा फर्स्ट लॉ था जो कि रिफ्लेक्शन में angle I equals to angle R. That means जो इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच में एंगल है और रिफ्लेक्शन एंगल है, दोनों ही कैसे हैं, इक्वल हैं। That means यहाँ से जो किरणें जिस कोण के साथ आ रही हैं उसी एंगल में क्या हो रही है, वापस भी उसी मीडियम में जा रही हैं। अब सेकंड लॉ है the incident and reflected and the normal lie in same plane. तो हम यहाँ देख सकते हैं कि ये जो है incident ray, normal and the reflected ray, ये तीनों ही कैसे हैं, एक ही प्लेन में है, एक ही सरफेस पे है। और ये जो ये वाला पॉइंट रहता है, जिस पॉइंट में आके ये, ये जिस पॉइंट में तीनों रे मिलती हैं, तीनों मतलब incident ray, normal and reflected ray, तो उस पॉइंट को हम क्या बोलते हैं, इंसिडेंस पॉइंट बोलते हैं, आपतन बिंदु बोलते हैं। तो ये हमारे सेकंड लॉ क्या बोल रहा था कि incident light ray, reflected light ray and the normal तीनों कैसे होना चाहिए, एक ही सतह पर होने चाहिए। ये दोनों, ये क्या हो गया अब हमारा सेकंड नियम हो गया रिफ्लेक्शन का। तो फर्स्ट जो लॉ था उसमें क्या बताया, angle, angle of incidence and angle of reflection both are equal. And the second law of reflection क्या था कि incident ray and the reflected ray and normal lie in same plane. तो ये हमारा क्या था, सेकंड लॉ था। तो ये हमारे दो, दो रिफ्लेक्शन के लॉ थे जो कि हमने। अब हम परावर्तन के प्रकार देखेंगे। तो परावर्तन के दो प्रकार होते हैं, जैसे फर्स्ट है diffuse reflection and second is specular reflection. तो हम डिफ्यूज़ रिफ्लेक्शन में देख देख लेते हैं क्या होता है। तो डिफ्यूज़ रिफ्लेक्शन में हम क्या लेते हैं, एक रफ सरफेस लेते हैं और जब इसमें हम लाइट इंसिडेंट करते हैं तो हम ये क्या देख रहे हैं कि लाइट जो कि हमने फर्स्ट लॉ में देखा था, incident angle and reflection angle कैसे होते हैं, इक्वल होते हैं। यहाँ पे भी इक्वल है, लेकिन जो इनके बीच नॉर्मल है, ये जो नॉर्मल बन रहा है, नॉर्मल जो है ये इन सब आपतित किरणों और परावर्तित किरणों के बीच का नॉर्मल जो है वो एक दूसरे के समानांतर नहीं होता है, इसलिए ये इसे हम क्या बोलते हैं, डिफ्यूज़ रिफ्लेक्शन। जैसा कि यहाँ डेफिनेशन में भी लिखा हुआ है, light incident upon a rough surface, law of reflection still holds, normal are not parallel. तो ये हमें दिख ही रहा है ये, ये इस इमेज में कि जो ये नॉर्मल बन रहा है वो कैसे एक दूसरे के पैरेलल नहीं है। अब हम सेकंड देख लेते हैं type specular reflection. Specular reflection में क्या देखते हैं हम, यहाँ पे एक प्लेन लेते हैं। प्लेन में हम जैसे ही लाइट इंसिडेंट करते हैं तो जो फर्स्ट लॉ है वो तो उसका नियम, उस नियम का पालन यहाँ होता है। और जो नॉर्मल है वो भी कैसे होते हैं, एक दूसरे के समानांतर होते हैं। जैसे mirror like a reflection, all normals are parallel. तो ये दो, ये देखिए, तो ये यहाँ पे भी हमें दिख रहा है इस इमेज में कि नॉर्मल कैसे बनेंगे। हर इसमें आ, हर इंसिडेंट लाइट के लिए नॉर्मल कैसे होंगे, पैरेलल होंगे। तो ये था हमारे दो टाइप के परावर्तन के प्रकार, diffuse reflection and specular reflection. अब हम पढ़ेंगे रिफ्रैक्शन, अपवर्तन के बारे में। तो अभी हम देखते हैं अपवर्तन क्या होता है। तो यहाँ डेफिनेशन लिखी हुई है, light changes direction when crossing a boundary from one medium to another, this is called the refraction and the angle of outgoing ray makes a normal is called the angle of reflection. तो अब मैं इसको बताती हूँ डेफिनेशन हिंदी में। इसकी डेफिनेशन क्या होगी, जब कोई प्रकाश किरण किसी माध्यम से अन्य माध्यम में प्रवेश करती है तो अपने मार्ग से क्या हो जाती है, तो प्रकाश किरण अपने माध्यम से विचलित हो जाती है। तो हम यहाँ पे देख रहे हैं कि यहाँ पे हमने लाइट इंसिडेंट की, ये एक आपतित किरण है जो कि हम रेयर मीडियम से किस में जा रहे हैं, डेंस मीडियम में, विरल माध्यम से सघन माध्यम में जा रहे हैं। जैसे यहाँ पे फर्स्ट मीडियम क्या लिया हमने, एयर लिया है, और सेकंड मीडियम हमने क्या लिया है, यहाँ पे वाटर लिया है। तो ये जैसे ही रेयर मीडियम से डेंस मीडियम में जा रही है तो ये क्या हो रहा है, अपने मार्ग से विचलित हो रही है। तो यही हमारी अपवर्तन की घटना है। और ये दोनों के बीच में हमने ये क्या बनाया है, एक नॉर्मल बनाया है। और ये जो है थीटा वन जो ये लिया है ये एंगल ऑफ इंसिडेंस है, और ये जो थीटा टू लिया है ये एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन है, दैट मीन्स अपवर्तन कोण। ये आपतन कोण है theta one and theta two क्या है, अपवर्तित कोण है। तो ये इस अपवर्तन की घटना में दो कंडीशन होती है जो कि मैं आपको बताऊंगी। एक तो विरल से सघन माध्यम में जाने पर होती है और दूसरी होती है सघन से विरल माध्यम में आने पर प्रकाशिक घटना क्या होती है। तो यहाँ पे हमें दोनों डायग्राम दिए गए हैं। अब हम देखते हैं दोनों में डिफरेंस क्या है। तो दोनों में हम डिफरेंस ये देखेंगे कि ये जो फर्स्ट वाला ये वाला डायग्राम है, इसमें जो हो रहा है, इसमें जो प्रकाश किरण है विरल माध्यम से सघन माध्यम में प्रवेश कर रही है। तो इसमें यहाँ पे लिखा हुआ है N two is greater than N one, ये लिखा है, और नीचे लिखा हुआ है ray bends towards normal. That means जैसे ही विरल माध्यम से प्रकाश किरण सघन माध्यम में प्रवेश करती है तो अभिलंब की ओर झुक जाती है। ये देखिए, ये थीटा टू, ये जो ये अपवर्तित किरण है ये अभिलंब के पास में है। तो ये विरल से सघन में आने पर अपवर्तित किरण क्या होती है, अभिलंब की ओर झुक जाती है। अब हम दूसरी कंडीशन देखते हैं, जब प्रकाश किरण वाटर से एयर में जाती है, किससे, वाटर से एयर में जाएगी तो क्या होगा।
वाटर से ये देखिए एंगल देखिए, ये डायरेक्शन देखिए रे की। यहाँ पे हमने सोर्स लिया है, टॉर्च लगाया है और ये डेंस मीडियम से रेयर मीडियम में जा रही है प्रकाश किरण। ये थीटा वन हो गया है, ये नॉर्मल और इंसिडेंट रे के बीच, और ये एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन मिल रहा है। तो यहाँ पे देखिए जब प्रकाश किरण सघन माध्यम से विरल में जा रही है तो अभिलंब से दूर हट रही है। ये जो है यहाँ पे ये देखिए N one is greater than N two and ray bends away from normal. तो ये कंडीशन हमने देख ली दोनों कि यदि प्रकाश किरण विरल से सघन माध्यम में आती है तो क्या होता है और सघन से विरल माध्यम में जाती है तो क्या होती है। विरल से सघन माध्यम में आती है तो अपवर्तित किरण जो है या रिफ्रैक्टेड रे जो है वो अभिलंब की ओर झुक जाती है, और जब सघन से विरल में जाती है तो अप जो किरण है, अपवर्तित किरण है वो नॉर्मल से दूर हट जाती है। तो इसमें एंगल में भी डिफरेंस आता है। यहाँ पे जो है थीटा जो फर्स्ट कंडीशन जो दी हुई है, फर्स्ट कंडीशन में जो थीटा वन है, theta one is greater than theta two होता है, और सेकंड कंडीशन में होता है theta two is greater than theta one, क्योंकि सेकंड कंडीशन में क्या हो रहा है, जो अपवर्तित किरण है वो अभिलंब से दूर हट रही है। तो ये हमें दिख ही रहा है इनके बीच का एंगल ज़्यादा होगा कंपेयर टू दिस एंगल, है ना। ये ये इस कंडीशन में भी हमें दिख रहा है कि ये एंगल वन कैसा है, बड़ा है एंगल टू से। तो ये हमने दोनों कंडीशन देख ली है अपवर अपवर्तन की। अब हम अब हम लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन देखेंगे। अपवर्तन के भी दो नियम होते हैं। फर्स्ट नियम यहाँ पे लिखा हुआ है, the incident ray, reflected ray and the refracted ray and the normal are all on the same plane. जैसा कि हमने परावर्तन में भी पढ़ा था कि आपतित किरण, परावर्तित किरण और अभिलंब एक ही तल में होना चाहिए, वैसे ही सेम नियम यहाँ पे भी लगता है। आपतित किरण, अपवर्तित किरण, नॉर्मल और ये जो परावर्तित किरण है, तीनों कैसे होने चाहिए, एक ही तल में होने चाहिए। तो ये हमारा फर्स्ट नियम था। सेकंड नियम हमारा क्या बोल रहा है, the angle of refraction theta two depends on the properties of the medium and the angle of incidence. That means ये इसको मैं हिंदी में भी बताना चाहूँगी, ये आपतन कोण की ज्या का मान अपवर्तन कोण की ज्या के मान की निष्पत्ति के बराबर होता है। दैट मीन्स जो आपतन कोण की ज्या है मतलब साइन थीटा है, साइन साइन आई, इसको हम ये जो है थीटा वन को हम आई से डिनोट कर सकते हैं और थीटा टू को हम आर से डिनोट कर सकते हैं। रिफ्रैक्शन एंगल और ये इंसिडेंस एंगल है, तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, sine I, sine I.
Sine I upon sine R भी लिख सकते हैं। इक्वल्स टू हम लिखते हैं इधर पे N two upon N one. ये एन टू और एन वन क्या है? ये दोनों ही माध्यम के अपवर्तनांक है, जिसको कि हम ये किसके इक्वल होता है? ये म्यू के इक्वल होता है। म्यू एक कांस्टेंट होता है। आ, तो ये क्या है? ये इसे हम स्नेल का नियम भी कहते हैं। Sine I upon sine R equals to mu, this is called Snell's law. ये जो म्यू है इसको हम अपवर्तनांक या रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी कहते हैं। द इसमें थर्ड पॉइंट भी लिखा हुआ है, the path of light through the refractive surface is reversible. तो मैं ये बताना चाहूँगी कि ये जो सेकंड लॉ है, ये स्नेल्स लॉ, ये इम्पॉर्टेंट है। कभी-कभी ये ऑब्जेक्टिव में या आ, सीधे स्नेल के नियम से भी पूछा जाता है, what is Snell law and इसका नियम भी लिखिए। तो ये स्नेल्स लॉ क्या होता है? ये अपवर्तन के नियम में सेकंड नियम जो होता है वही क्या होता है, स्नेल का नियम होता है। स्नेल एक वैज्ञानिक का नाम था जिन्होंने ये नियम बताया कि साइन आई मतलब आपतन कोण की ज्या और अपवर्तन कोण की ज्या की निष्पत्ति एक नियतांक के बराबर होती है। तो ये हमने देख लिए अपवर्तन के नियम। ये जो अपवर्तन और परावर्तन है बिल्कुल बेसिक फिनोमेना है फिर ये ऑप्टिकल Physics के, तो हमने दोनों ही देख लिए। अब हम नेक्स्ट वीडियो में हम ऑप्टिक्स के और भी फिनोमेनास देखेंगे लिए देखेंगे।